शेर मैसूर Tipu Sultan एक आला दर्जे के हुक्मरान तो थे ही, साथ ही आलिम भी थे। बचपन से ही पढ़ने लिखने का उन्हें बहुत शौक़ था। उनके वालिद हैदर अली पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन तालीम की अहमियत जानते थे और इसलिए उन्होंने अपने बेटे Tipu Sultan को अच्छी तालीम दिलवाई। Tipu Sultan को किताबों से इतना लगाव था कि सोते वक्त भी उनके हाथ में किताब रहती थी। और जब उनके अब्बा ने 1774 में जिस साल Tipu Sultan की शादी हुई पूछा कि बेटा तुम्हें क्या चाहिए, तो मालूम है Tipu Sultan ने क्या जवाब दिया? एक कुतुब खाना, यानी लाइब्रेरी। बहुत ख़ास और अजीज़ थी Tipu Sultan को उनकी लाइब्रेरी। जैसी डाइवर्स उनकी शख्सियत थी, वैसे ही डाइवर्स इल्म पर किताबें थीं। एक तरफ मजहबी किताबों का नायाब ज़ख़ीरा था तो दूसरी तरफ मिलिट्री स्ट्रेटजी पर। हर इल्म पर किताबें थी। Poetry, Sufism, history, astronomy, philosophy, mathematics, science, science में ख़ास तौर पर फिजिक्स। 2000 वॉल्यूम्स और कलमी नुस्खे यानी manuscripts का कलेक्शन था, जिसमें कई ज़बान में किताबें मौजूद थी। हिंदुस्तानी, कन्नड़, तेलुगु, फ़ारसी, अरबी, अंग्रेज़ी और फ्रेंच। Tipu Sultan कई ज़बान जानते थे। Tipu Sultan के कुतुब खाने की बेशकीमती किताब थी 1655 के वक्त की कुरान पाक और फ़ारसी ज़बान में छपी महाभारत, जिसका तर्जुमा अकबर आज़म के हुक्म से अबुल फजल की देखरेख में हुआ था। यही नहीं, तारीख पर काफ़ी नायाब किताबें इस कुतुब खाने का हिस्सा थी, जैसे अबुल फजल की अकबरनामा और ऐन अकबरी, शम्स सिराज आतिफ की तारीख़ फ़िरोज़ शाही। कम उम्री से ही Tipu Sultan का झुकाव सूफिज़्म की तरफ था। वो इसके बारे में पढ़ते भी थे और सूफियों की बहुत इज्जत भी करते थे और उन्हें रियासत में रहने के लिए दावत भी देते थे। उनकी लाइब्रेरी में करीबन 115 किताबें सूफिज़्म पर थी। पुराने तारीख़ी कीमती कलमी नुस्खे भी शुमार थे, जैसे बीजापुर के आदिल शाह, गोलकुंडा के कुतुब शाह के ख़ानदान के दस्तावेज़ और चित्तूर और कदप्पन के शाही कुतुब खाने के manuscripts. यही नहीं, बाहर मुल्क पर भी किताबें थी, जैसे ईरान, अफ़गानिस्तान, यूरोप और अमेरिका। अमेरिकन रिवॉल्यूशन से काफ़ी मुतासिर थे Tipu Sultan और उन्हें ये लगता था कि हिंदुस्तान और अमेरिकन कॉलोनीज़ के हालात एक जैसे ही हैं। Declaration of American War of Independence का ड्राफ्ट जो कि थॉमस जेफरसन ने बनाया था, उसकी पर्शियन ट्रांसलेटेड कॉपी उनके पास थी।
फिलॉसफी के इल्म में भी उनकी काफ़ी दिलचस्पी थी। Tipu Sultan ने Rousseau, Voltaire, Montesquieu, John Locke जैसे ग्रेट फिलोसफर्स के काम को पढ़ा था। उनकी लाइब्रेरी में 45 किताबें तो फिलॉसफी पर ही थीं। इन इल्म के कीमती जवाहर को बहुत हिफाजत से रखा जाता था, जिसके लिए एक अलग से डिपार्टमेंट बनाया गया था। यहाँ पर जिल्द यानी बाइंडिंग का ख़ास इंतज़ाम था। बाइंडिंग के बाद ख़ासतौर पर इस्लामिक किताबों पर अल्लाह, अल्लाह के पैगंबर का नाम प्रिंट किया जाता था और किताब के ऊपर और नीचे की तरफ सल्तनत खुदादाद छपा होता था। Tipu Sultan अपनी किताबों के लिए काफ़ी पॉजिटिव थे। वो किताबों को पढ़ते थे और कई किताबों को तो वो बार बार पढ़ते थे और उनकी आदत थी कि वो किताब पढ़ने के बाद उस पर अपना सिग्नेचर करते थे और अपने नाम का स्टैम्प भी लगाते थे। चार मई सत्रह सौ निन्यानवे फोर्थ Anglo Mysore war में अंग्रेज़ों ने Tipu Sultan को हरा दिया और Srirangapatnam पर कब्जा करके उसे लूट लिया। इस लूट में Tipu Sultan की लाइब्रेरी भी बच नहीं पाई। अंग्रेज़ी फ़ौज ने जितनी भी किताबें, journals, chronicles, manuscripts, maps, drawings थी, लाइब्रेरी से ले गए। कुछ इंग्लैंड की लाइब्रेरी का हिस्सा बनी और कुछ एशियाटिक सोसाइटी कलकत्ता की और कुछ इधर उधर हो गए। Tipu Sultan का कुतुब खाना तो नहीं रहा, लेकिन उनकी लाइब्रेरी की किताबें आज भी हैं।